Hello everybody, welcome back to the class. Physics के 10 डेज क्रैश कोर्स में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। पिछले 9 दिनों के अंदर यानी टोटल 9 वीडियो लेक्चर्स के अंदर हमने फिजिक्स की मोस्ट इंपॉर्टेंट 60 थ्योरीज खत्म की। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग नेक्स्ट 10 इंपॉर्टेंट थ्योरीज खत्म करने वाले हैं ताकि हमारी टोटल 70 इंपॉर्टेंट थ्योरीज खत्म हो जाए। पर इसका ये मतलब नहीं है कि आपका क्रैश कोर्स यहाँ पे खत्म हो जाएगा। मैंने आपको पहले ही बोला था कि 70 के अंदर ऑलरेडी मैंने कुछ एडिशनल ऐसी थ्योरीज ऐड कर दी है जो इस बार की बोर्ड की एग्जाम में आने के चांसेस है, यानी आपकी टोटल नंबर ऑफ थ्योरीज जो है वो 70 से ज़्यादा ही होने वाली है, वो मैंने आपको पहले बताया था। यानी आपका जो क्रैश कोर्स है वो ज़्यादा से ज़्यादा डे 11 या फिर मैक्स डे 12 तक जा सकता है। मैं ट्राई करूंगा कि जो इसके बाद वाली थ्योरी है वो डे 11 में कवर हो जाए, पर, अ, अगर मुझे लगेगा कि वीडियो लेक्चर बड़ा हो रहा है तो मैं उसको दो पार्ट में डिवाइड करके डे 12 तक आपको टोटल 12 वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड करूंगा। तो I hope कि आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही है। बीच में थोड़े दिनों का हमारा गैप आ गया, पर थोड़े हेल्थ इश्यूज की वजह से आप लोगों को मैं वीडियो नहीं दे पाया था। पर मैं अभी नेक्स्ट 2 से 3 दिन के अंदर आपका सिलेबस खत्म करने की ट्राई करूंगा। इसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करेंगे। तो I hope कि आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो। तो चलिए जल्दी से फटाफट शुरू करते हैं आज का लेक्चर नंबर 10, थ्योरी नंबर 61। चलिए आज की हमारी पहली थ्योरी है यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। पुराने सिलेबस के अंदर इसमें ब्राइट फ्रिंज और डार्क फ्रिंज का डिस्टेंस निकालना होता था सेंट्रल, अ, ब्राइट, अ, फ्रिंज से। यहाँ पे आपको इस बार के सिलेबस में बस उनके फाइनल आंसर लिखने हैं, डेरिवेशन नहीं देना। मतलब यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का बस आपको एक्सपेरिमेंटल सेटअप दिखाना है और क्या प्रोसेस होती है, किस तरीके का एक्सपेरिमेंट है, वो चीज आपको बतानी होती है। तो देखो ध्यान से सुनो, The arrangement of Young's double slit experiment is shown in figure. ये अरेंजमेंट है, एक एक करके उसको समझते हैं। Hole S is lit by a bright source. यहाँ पे एक स्क्रीन है, यहाँ पे एक छोटा सा होल है S। यहाँ पे हमने समझ लो पीछे एक बल्ब रख दिया, पीछे क्या रख दिया, एक बल्ब रख दिया। मतलब ये जो होल S है उसके पीछे एक लाइट लगाना है, lit by a bright source. अच्छा, यहां से वो लाइट निकलेगा ऐसे बाहर, यानी यहां से आपको पता है कि जो वेव फ्रंट निकलेंगे कुछ ऐसे स्फेरिकल, यहां से जो लाइट निकलेगा वो S1 और S2 दोनों पे गिरेगा। Light spreads out from S and falls on both S1 and S2. S में से लाइट निकलेगा, S1 S2 दोनों के ऊपर गिरेगा, ठीक है। मतलब एक छोटा सा, मतलब समझ लो एक कार्डबोर्ड इधर है, एक कार्डबोर्ड इधर है, इस पे एक छेद है, इस पे दो छेद है, इसमें से जो लाइट निकलेगा बल्ब को पीछे रखा है वो S1 और S2 दोनों पे गिरेगा और यहां से फिर वो बाहर निकल के स्क्रीन के ऊपर गिरेगा। तो पहला लिखा light spreads out from S falls on both S1 and S2. S1 and S2 behaves like coherent sources. Coherent sources का मतलब होता है कि जिनमें से अगर कोई लाइट निकल रहा है तो उनके बीच का इनिशियल फेज डिफरेंस जीरो हो, मतलब एक ही सोर्स में से वो निकलने चाहिए, एक ही साथ में वो लाइट बाहर एग्जिट करने चाहिए, ठीक है।
Distance between S1 and S2 is small d and screen is placed at a distance capital D from it. यानी S1 और S2 दो स्लिट के बीच का डिस्टेंस स्मॉल d है और यहां से आगे सामने कितने डिस्टेंस पे स्क्रीन को प्लेस किया है, कैपिटल D के ऊपर। Interference pattern is obtained at P point on a screen. Its type depends on distance from S1 and S2. देखो हमने पहले पढ़ा था कंस्ट्रक्टिव इंटरफियरेंस, डिस्ट्रक्टिव इंटरफियरेंस। अगर मेरे पास दो सोर्सेज, आपको याद होगा S1 और S2 वाला किसी P point पे मिलते थे, अगर उनके बीच का पाथ डिफरेंस n lambda के फॉर्म में हो तो constructive interference, n plus one by two lambda हो तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफियरेंस। तो यहाँ स्क्रीन के ऊपर होता क्या है एक्चुअली में, मैं आपको रफ डायग्राम बना के दिखा देता हूं। S1 S2 screen के ऊपर आपको इस तरीके से कुछ पैटर्न्स देखने को मिलते हैं। इसको बोलते हैं फ्रिंजेस। इसको क्या बोलते हैं? फ्रिंजेस, यानी ऐसी पट्टियां बनी हुई दिखती है। यहां पे होता क्या है कि ये वाला जो मैंने हाईलाइट करके दिखा ये ब्राइट है और बीच में जो खाली जगह है वो डार्क है। अभी ब्राइट और डार्क का मतलब क्या है कि दीवार के ऊपर, स्क्रीन के ऊपर जहां कंस्ट्रक्टिव इंटरफियरेंस हो रहा होगा, हमने पढ़ लिया इंटेंसिटी फोर आई जीरो होती है, पिछली थ्योरी को आप रिवाइंड करके देख लेना, इंटेंसिटी फोर टाइम्स हो जाती है कंस्ट्रक्टिव, तो वहां आपको ब्राइट ऐसी पट्टी दिखेगी। जहां पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफियरेंस होता है वहां पे इंटेंसिटी जीरो हो जाती है, हमने पढ़ा था, तो वहां पे आपको डार्क फ्रिंज दिखेगी। यानी हमने लिखा कि अगर इंटरफियरेंस पैटर्न मिल रहा है तो वो डिपेंड करेगा कि वो कौन से टाइप का है, वो डिपेंड करेगा उसका S1 और S2 से डिस्टेंस कितना। यानी समझ लो अगर मैं सेंट्रल पॉइंट की बात करूं ओ, तो S1 से O पे जाओ या S2 से O पे जाओ, दोनों का डिस्टेंस सेम होगा, यानी पाथ डिफरेंस जीरो। मैंने बोला था ना पाथ डिफरेंस अगर आपका जीरो है, सेंटर लाइन पे जाओ, पाथ डिफरेंस जीरो है मतलब डेल्टा एक्स जीरो, तो दोनों का जो इंटरफियरेंस होगा यहाँ पे वो कंस्ट्रक्टिव होगा, यानी यहाँ पे आपको ब्राइट पट्टी दिखेगी ऐसे, इसको बोलते हैं सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज। फिर मिलेगी first dark, first bright, second dark, second bright, इस तरीके से बोलते हैं। तो मैं रफ में इधर लिख देता हूं, इसको बोलते हैं सेंट्रल ब्राइट, इसको बोलते हैं first dark, first bright, second dark, second bright, उस तरीके से नीचे भी first dark, first bright, second dark, second bright. तो फ्रिंजेस का कुछ नंबर होता है, सेंटर से ऊपर जाओ, कोई अगर वहां पे इंटरफियरेंस हो रहा है, मान लो ये पी पॉइंट के ऊपर, तो वो कंस्ट्रक्टिव होगा कि डिस्ट्रक्टिव होगा, वो डिपेंड करेगा कि ये पॉइंट पे S1 और S2 का जो पाथ डिफरेंस कितना है, फेज डिफरेंस कितना है। तो एक्स्ट्रा में मैंने थ्योरी ये फिगर ड्रॉ किया है। अभी हम लोग लिखेंगे कि if there is a constructive interference, constructive interference at P point, at P point, we will get a bright fringe, bright fringe on a screen, अगर पी पॉइंट पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफियरेंस हो रहा है तो वहां ब्राइट फ्रिंज बनेगी, ब्राइट ऐसे पट्टी दिखेगी आपको। Distance of any nth bright fringe, nth bright fringe from central bright, central bright से, यानी सेंटर पे ब्राइट बनेगी, वहां से किसी भी nth number की ब्राइट, यानी फर्स्ट ब्राइट का डिस्टेंस कितना, सेकंड का कितना, थर्ड का कितना, वो होगा x nth bright is equal to n lambda capital D upon small d, n is equal to 1 2 3 4 5। कोई भी nth bright अगर आपको, जैसे मैं आपको बोलूं कि सेंटर से फिफ्थ ब्राइट कितने डिस्टेंस पे होगी, ये डिस्टेंस होता है x, कितने डिस्टेंस पे होगी, तो क्या होगा 5 lambda capital D upon small D. देखो बच्चे यहाँ पे गलती करते हैं, कौन सा किधर आएगा, तो सिंपल याद रखो अल्फाबेट्स में पहले कैपिटल आता है फिर स्मॉल आता है, तो ऊपर कैपिटल आएगा, नीचे कौन सा आएगा, स्मॉल आएगा। ये क्यों हुआ, ये ब्राइट फ्रिंज क्यों बनी, क्योंकि वहां पे क्या हुआ, कंस्ट्रक्टिव इंटरफियरेंस। फिर लिखेंगे if there is a destructive interference, destructive interference at P point, at P point, constructive में बोला था we will get a bright fringe, we will get a dark fringe, dark fringe on a screen. Distance of nth dark, nth dark fringe from central bright, central bright से nth dark का फॉर्मूला है x N D is equal to N minus one by two lambda D upon D, N is equal to 1 2 3 4। अच्छा, अभी काफी बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो गए, सर ने माइनस क्यों लिखा, टेक्स्ट बुक में तो प्लस दिया है। माइनस इसलिए लिखा क्योंकि मुझे फर्स्ट डार्क निकालना है तो मुझे एन की जगह 1 लिखना है, सेकंड डार्क में 2 लिखना है, थर्ड डार्क में 3 लिखना है। फर्स्ट ब्राइट में 1 लिखना है, सेकंड में 2 लिखना है, थर्ड में 3 लिखना है। अगर आप प्लस लेते हो तो आपको इसको नंबरिंग को 0 से चालू करना पड़ेगा, मतलब कि ब्राइट में तो फर्स्ट के लिए 1, सेकंड के लिए 2, थर्ड के लिए 3, फिर डार्क में आपको ऐसा याद रखना पड़ेगा कि फर्स्ट के लिए 0, सेकंड के लिए 1, थर्ड के लिए 2। कब? अगर इधर प्लस लगा दिया तो मैं क्या कर रहा हूं, इधर माइनस लगा देता हूं ताकि एन की वैल्यू अगर मैं 1 रखूंगा, देखो n minus one by two लिखा ना, अगर ये ले रहे हो आप लोग तो फर्स्ट के लिए 1 लगाना है। अगर मैं 1 माइनस वन बाई टू लिखता हूं तो क्या आंसर आएगा, 0.5, 1 बाई टू। पर अगर मैं n plus one by two लेता हूं तो मुझे फर्स्ट के लिए 0 लगाना पड़ेगा। आंसर सेम ही आएगा, टेक्स्ट बुक में गलत नहीं है। टेक्स्ट बुक में आप देखना ये 0 से चालू किया होगा, ठीक है, तो हम लोग वन से चालू करना चाहते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे क्या ले लिया, एन माइनस ले लिया। तो दोनों आंसर सही है। तो आपको थियोरी अगर एग्जाम में आती है यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट तो ये लिखना पड़ेगा, सिंपल सेटअप बताओ, फिर ये दो यहाँ से इतना इंपॉर्टेंट है, अगर कंस्ट्रक्टिव हो रहा है तो ब्राइट फ्रिंज बनेगी, एंथ ब्राइट का फॉर्मूला लिखो, डिस्ट्रक्टिव हो रहा है तो डार्क फ्रिंज बनेगी, एंथ डार्क का फॉर्मूला लिखो। यहाँ तक थ्योरी लिखेंगे तो पूरे मार्क्स मिलेंगे। ये थ्योरी एग्जाम के अंदर आए तो इतना ही लिखना है, ये डेरिवेशन आपकी सिलेबस में नहीं है। मेन चीज इसके न्यूमेरिकल्स इंपॉर्टेंट है, एक्सरसाइज में कुछ क्वेश्चन है, आप लोग उसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। चलिए आज की हमारी दूसरी थ्योरी है what is polarisation, explain Malus law of polarisation. देखो मैंने थ्योरी लिख के रखी है, बहुत सिंपल है, एक एक पॉइंट आराम से समझते हैं, फिगर ड्रॉ करना बाकी है, वो ड्रॉ करते करते एक एक पॉइंट को समझेंगे। तो देखो सबसे पहले पोलराइजेशन का मतलब क्या होता है, जैसे आपने एक टर्म सुना होगा मैग्नेटाइजेशन, पोलराइजेशन करके वर्ड चैप्टर टू में भी आ गया, पोलराइज्ड आपका जो होता था ना डाइलेक्ट्रिक, पोलर नॉन पोलर, उसमें भी आता था पोलराइजेशन। ठीक है, पोलराइजेशन का मतलब है process of converting non polarised light into polarised light is called polarisation. Process of converting non polarised light into polarised light is called polarisation. यानी नॉन पोलराइज्ड लाइट को पोलराइज्ड में कन्वर्ट करने को बोला जाता है पोलराइजेशन। आपने शायद वो सुना होगा कि पोलराइज्ड ग्लासेस आते हैं ना, सन ग्लासेस, वो क्या करता है कि जब आप सन के सामने नॉर्मल ग्लासेस पहन के देखोगे तो आप ज्यादा देर नहीं देख पाओगे, पर जो पोलराइज्ड होते हैं वो पहन के आप देखोगे सन के सामने तो थोड़ा ज्यादा देर तक देख पाते हो। रीजन ये है कि वो नॉन पोलराइज्ड को पोलराइज में कन्वर्ट करता है। रीजन ये है ज्यादा देर तक देख पाने का कि उसकी इंटेंसिटी कम कर देता है। पोलराइज्ड जो ग्लास होते हैं उसको बोलते हैं पोलराइजर, ग्लासेस का जो टाइप होता है उसको बोलते हैं पोलराइज्ड ग्लासेस या फिर उसको पोलराइजर बोलते हैं। वो इंटेंसिटी को कम कर देगा ताकि आप इजीली उसको देख पाओगे। करना क्या होता है कि हमारे पास नॉन पोलराइज्ड लाइट है। देखो नॉन पोलराइज को कैसे आइडेंटिफाई करना है, किस तरीके से आपको फिगर दिया हो। नॉन पोलराइज का मतलब है उसमें जो ऑसिलेशंस होते हैं एनर्जी के वो सभी डायरेक्शंस में होते हैं। ये आपका नॉन पोलराइज लाइट है, ठीक है। अभी मुझे क्या करना है इसको कि when non polarised light passes through Polaroid one, Polaroid one नाम दिया क्योंकि दो पोलरॉइड का पूरा एक्सपेरिमेंट है वो समझेंगे हम लोग। It becomes plane polarise. Polaroid का मतलब होता है कुछ इस, इस तरीके का ऐसे प्लेन सरफेस होता है, मतलब ये ग्लास है पूरा समझ लो, पोलराइज ग्लास, ये है पोलरॉइड वन। इसके अंदर ऐसे समझ लो कि ऐसे लाइंस बनी है, क्या बना है, लाइंस बनी है। अगर ये पूरा नॉन पोलराइज्ड, ये है नॉन पोलराइज्ड लाइट, इसकी समझ लो इंटेंसिटी है I one, कितनी है I one. आप खुद सोचो कि ऐसे करके मेरे पास कोई लाइट है, ऐसे करके मेरे पास कोई लाइट है ऐसे, ठीक है, मैं इसको किसी पेपर के थ्रू पास कर रहा हूं, मैं इसको मान लो कि ये जो गैप्स बनी है ना वो पोलरॉइड है, मैं ऐसे पास करूंगा तो आप खुद सोचो कि कौन सी वाली लाइन पास होगी, तो ये वाली लाइन पास हो जाएगी, बाकी क्या होंगी, अटक जाएंगी। अगर मैं उसको ऐसे पास करूं तो कौन सी पास होंगी, ये वाली पास होंगी, बाकी क्या होगी, अटक जाएगी। यानी आप अगर ये नॉन पोलराइज लाइट को पोलरॉइड में से पास करोगे तो इसकी जो गैप्स बनी है, आप ऐसे समझो कि गैप्स बनी, एक्चुअल में वो गैप्स नहीं होती, चश्मे के ग्लास में वो गैप्स नहीं होती, पर कुछ इस तरीके का सेटअप होता है, कुछ इस तरीके का, एक सेकंड, कुछ इस तरीके का सेटअप होता है कि कोई भी एक ही डायरेक्शन की जो इंटेंसिटी है वो इसमें से पास हो सकती है। यानी अगर मैंने एक पोलरॉइड को ऐसे रखा है तो जब लाइट बाहर आएगा तो इस तरीके से बाहर आएगा, मतलब ये बन गया पोलराइज्ड। इसकी इंटेंसिटी का क्या होता है, तो here intensity of polarised light becomes half, I two is equal to I one upon two, यानी इसकी इंटेंसिटी आई टू हो गई, वो किसके बराबर है, I one के आधी है। सिंपल कुछ नहीं करना, नॉन पोलराइज को पोलरॉइड में से पास करो, पोलराइज्ड बन जाएगा वो और उसकी इंटेंसिटी आधी हो जाएगी। सिंपल पोलराइज का मतलब होता है कोई भी एक डायरेक्शन में लाइट के ऑसिलेशन हो रहे हो एनर्जी के, इंटेंसिटी के, और यहाँ पे रैंडम सभी डायरेक्शन में हो सकते हैं। अभी क्या करना है, इसको दूसरे पोलरॉइड में से पास करना है। दूसरे पोलरॉइड को हमने कुछ ऐसे इस तरीके से रखा है, उसमें भी ऐसे गैप्स बनी है, इसको हमने रखा है थीटा एंगल पे, यानी जो पोलराइड, ये जो पहला पोलरॉइड था उससे किसी थीटा एंगल पे हमने उसको रखा है। अच्छा, आप इसको ऐसे भी बना सकते हो या फिर हम लोग एंगल बड़ा हो गया, हम लोग इसको ऐसे बनाते हैं, ऐसे बनाएंगे तो एंगल आपका 90 से छोटा मिलेगा। एक सेकंड, आपने उसको किसी थीटा एंगल पे प्लेस किया है, कितने थीटा एंगल पे। पहला तो पोलराइज हो गया, इंटेंसिटी आधी हो गया। अब इंटेंसिटी को और कम करना है तो क्या करना पड़ेगा, now this plane polarise light passes through the Polaroid 2 kept at angle theta with Polaroid 1। Polaroid 1 की जो गैप्स है उससे थीटा एंगल पे हमने दूसरे पोलरॉइड P2 को रखा है। Its intensity changes again. जब ये पोलराइज लाइट इसमें से पास होगा तो उसकी इंटेंसिटी वापस चेंज होगी। अभी आपको क्वेश्चन होगा कि क्रॉस लाइन में से सीधी लाइन कैसे पास हो सकती है, तो मैं आपको समझा दूं थोड़ा सा फटाफट कि हमारा जो पोलरॉइड है वो ऐसे रखा है P2, ठीक है, हमारा पोलराइज लाइट ये है, मान लो कि यहां पहुंचा, ये यहां पहुंचा। अभी आपको लगेगा कि जैसे यहां पे बाकी की लाइंस अटक गई थी, सीधी लाइन पास हो गई सीधी गैप में से, तो यहां पे ऐसा क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहां पे ऐसा नहीं हुआ, रीजन ये है कि यहां पे जो पोलराइज लाइट है वो थीटा एंगल के, के ऊपर है, तो इसका जो कॉस थीटा कंपोनेंट होगा वो यहां से पास हो जाएगा। क्या होगा? कॉस थीटा कंपोनेंट, यानी हमारा जो गैप है दूसरे पोलरॉइड का गैप समझ लो ऐसे है, ठीक है, ये लाइट आ रहा है सीधा, तो इसके कंपोनेंट बनेंगे, एक बनेगा कॉस थीटा और दूसरा बनेगा sine theta. Cos theta component आपका यहां से पास होगा, दूसरा जो साइन थीटा कंपोनेंट होगा ऐसे वो पास नहीं हो पाएगा। तो आप ज्यादा दिमाग अभी लगाने का टाइम है नहीं, आप सिंपल याद रखो कि अगर यहां से आई टू इंटेंसिटी वाला लाइट दूसरे पोलेरॉइड में से पास होगा जो उससे थीटा एंगल पे है, तो उसकी इंटेंसिटी वापस चेंज होगी। Now the intensity of this light according to Malus law I three is equal to I two cos square theta. यानी जब लाइट वापस बाहर आएगा तो उसकी जो इंटेंसिटी होगी, अभी लाइट ये गैप्स के अंदर से बाहर आ रहा है तो ऐसे बन जाएगा वो, इसकी इंटेंसिटी I three है, वो कितनी है I two cos square theta. तो देखो जब भी पहले पोलरॉइड में से पास करो तो इंटेंसिटी ऑलवेज हाफ हो जाती है, और दूसरे में से पास करो तो जो जो यहाँ पे थी उसका क्या होगा, cos square theta, I two cos square theta. अब इसका डेरिवेशन आपको देने की जरूरत नहीं है, this is the Malus law of polarization. बहुत सिंपल है, सिंपल वापस सुन लो। नॉन पोलराइज लाइट पोलरॉइड वन में से पास हुआ, इंटेंसिटी हाफ हो गई, प्लेन पोलराइज बन गया। अभी इसको दूसरे पोलरॉइड में से पास करो जो थीटा एंगल पे रखा है, अभी वापस इंटेंसिटी चेंज होगी, अकॉर्डिंग टू मालस लॉ वो कितनी होती है, I three is equal to I two cos square theta. यहां तक थियरी लिखोगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट थियरी है, ये ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, एग्जाम में आपको इतना ड्रॉ करना है, इतनी थियरी लिखनी है, दो मार्क्स आपको इजीली मिल सकते हैं। चलिए हमारी जो नेक्स्ट थ्योरी है electron emission. Explain electron emission and work function, what are the types of electron emission. देखो इलेक्ट्रॉन एमिशन यहाँ से अभी चैप्टर 11 चालू हो रहा है, या ये सारे जो तीन चैप्टर है मॉडर्न फिजिक्स के चैप्टर है, इसके अंदर थोड़ा सा थ्योरी वाला पोर्शन ज्यादा आएगा, तो जितना हो सकता है मैं वीडियो लेक्चर को शॉर्ट करने के लिए एक पॉइंट्स मैं लिख के रखूंगा, डिटेल में हम लोग उसको समझेंगे, पर लिखने का टाइम हमारा थोड़ा बच जाए इसके लिए मैं पॉइंट्स लिख के रखूंगा। हाँ डेरिवेशन होगा तो हम लोग स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे करेंगे, तो डेरिवेशन भी है, ऐसा नहीं है कि सब थ्योरी ही है, पर मेजर पोर्शन इसका थ्योरी बेस्ड है, ठीक है। तो देखो इलेक्ट्रॉन एमिशन का मतलब क्या होता है कि जैसे हमारे पास कोई मेटल सरफेस है, हमने सुना होता है कि मेटल के पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अच्छा, फ्री इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या होता है, आप लोग चैप्टर 14 सेमीकंडक्टर में जाके पढ़ोगे कि जो सबसे आउटर ऑर्बिट वाला इलेक्ट्रॉन होता है जो कंडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जिसकी वजह से मेटल में कंडक्शन ऑफ करंट होता है, उसको बोलते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन। अभी भी वो मेटल के मतलब एटम के न्यूक्लियस से बाउंडेड ही है। फ्री का मतलब ये होता है कि वो सबसे लास्ट वाले ऑर्बिट में है जो कंडक्शन करवा रहा है करंट का, ठीक है। तो अगर हमें इसको एमिट करना है कि मेटल सरफेस से रिमूव करना है तो क्या करना पड़ेगा, क्या रिक्वायरमेंट्स है, क्या प्रोसेसेस है, वो चीज हमें यहां समझनी है। तो सुनो ध्यान से, normally electrons can not escape the metal surface, यानी मेटल सरफेस पे कोई इलेक्ट्रॉन है, फ्री इलेक्ट्रॉन, तो वो अपनी मर्जी से एस्केप नहीं कर सकता। They are bounded by the nucleus and they require some energy to escape. They nucleus से बाउंडेड होते हैं, उनको एस्केप करने के लिए कुछ सर्टेन एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है।
If the energy of electron is more than energy due to attractive force, then only they can escape. यानी न्यूक्लियस उनको पकड़ के रख रहा है, हमें जितनी एनर्जी से उसने पकड़ के रखा है उससे ज्यादा एनर्जी देंगे तभी हम लोग उसको सरफेस से बाहर निकाल पाएंगे। यानी समझ लो कि कोई आदमी है, मतलब न्यूक्लियस एक आदमी है, वो इलेक्ट्रॉन पकड़ के बैठा है ऐसे, अगर मुझे उसके हाथ से इलेक्ट्रॉन छीनना है, मतलब इलेक्ट्रॉन को एस्केप करवाना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, वो जितनी एनर्जी लगा रहा है उससे ज्यादा एनर्जी मुझे इलेक्ट्रॉन को देनी पड़ेगी, यानी उतनी ज्यादा एनर्जी से उसको खींचना पड़ेगा। तो हमने लिखा the minimum energy required for an electron to escape the metal surface is called work function. Metal के सरफेस से इलेक्ट्रॉन को एमिट करने के लिए जो कम से कम एनर्जी रिक्वायर्ड होती है, मिनिमम इतनी तो देनी ही पड़ेगी, उसको बोलते हैं वर्क फंक्शन फाई जीरो। समझ आया? तो यहां तक हमने क्या समझा कि इलेक्ट्रॉन अपनी मर्जी से एस्केप नहीं कर सकते, वो न्यूक्लियस से बाउंडेड होते हैं, हमें फोर्स जो अट्रैक्ट करके रखा है उससे ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, तो जो मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड होगी उसको बोलेंगे वर्क फंक्शन, जो इलेक्ट्रॉन रिमूव करने के लिए हमें देनी पड़ती है। Its SI unit is electron volt. वैसे एनर्जी का नॉर्मल यूनिट होता है जूल, पर वर्क फंक्शन का इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, ये एमसीक्यू के लिए भी याद रखना। It depends on the type of metal and its surface, यानी अलग-अलग मेटल का वर्क फंक्शन अलग-अलग होगा। मान लो कि एक आयरन का टुकड़ा है और एक, अ, स्टील का टुकड़ा है, दोनों मेटल में से अगर मुझे इलेक्ट्रॉन को रिमूव करना है तो दोनों को जो एनर्जी देनी पड़ेगी वो अलग-अलग होगी। मान लो कि ये पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट दिया आयरन को, तो उसमें से इलेक्ट्रॉन बाहर आ गया, पर ऐसा जरूरी नहीं है कि कॉपर या स्टील में से भी उतनी एनर्जी से बाहर आ जाए। ऐसा हो सकता है कि स्टील ने उसको ज्यादा फोर्स से बांध के रखा है तो मुझे ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। तो डिपेंड करेगा work function type of metal और उसके सरफेस के ऊपर। अच्छा, अभी इतना तो क्लियर हो गया कि इलेक्ट्रॉन एमिट कराने के लिए एनर्जी देनी पड़ती है, कितनी देनी पड़ती है, वर्क फंक्शन के बराबर। पर अभी कैसे प्रोवाइड करेंगे, कैसे देंगे, मतलब ऐसे एनर्जी उठा, उठा के मारेंगे क्या उसके ऊपर, कहीं पता नहीं ना कैसे देंगे। यानी इलेक्ट्रॉन रिमूव करना, एनर्जी देनी है, पता चल गया एनर्जी देनी है, कैसे देनी है, कितनी देनी है वो भी पता चल गया, कैसे देनी है। तो electrons can be given energy using three method. तीन मेथड है याद रखना, thermoionic emission, field emission, photoelectric emission. Thermoionic, thermo word का मतलब होता है हीट, टेम्परेचर। तो थर्मोआयोनिक एमिशन के अंदर when the surface of metal is heated, जब मेटल सरफेस को गर्म करेंगे, electrons gain sufficient energy to escape. जब सिंपल है कि मेटल सरफेस को गर्म करो, इलेक्ट्रॉन को सफिशिएंट एनर्जी मिलेगी तो सरफेस को छोड़ के एस्केप कर जाएंगे। दूसरा है फील्ड एमिशन। फील्ड का मतलब होता है कि when metal is placed in a stronger electric field, electrons will gain energy to escape. तो यहाँ पे भी क्या होता है कि जब मैं इलेक्ट्रॉन्स को इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखूंगा, मतलब मेटल सरफेस को इलेक्ट्रिक फील्ड में रखूंगा, तो फील्ड की वजह से भी एनर्जी उसके, उसको मिलेगी, तो क्या कर पाएंगे, एस्केप कर पाएंगे। तीसरा है फोटो इलेक्ट्रिक।
देखो हमारा पूरा चैप्टर इसके ऊपर बेस्ड है। फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन में क्या होता है कि when a light of certain energy and wavelength, light of certain energy and wavelength is incident on metal surface, then also electron can escape. यानी मेटल सरफेस में मैं कोई इनफ एनर्जी वाला लाइट इंसिडेंट करूंगा तो ये लाइट की एनर्जी इलेक्ट्रॉन को मिलेगी और ये इलेक्ट्रॉन सारे क्या करेंगे, एस्केप करेंगे। तो तीन तरीके से एनर्जी दे सकते हैं, गर्म करके, स्ट्रॉन्गर फील्ड लगा के, या फिर एनर्जी वाला लाइट इंसिडेंट करके। Thermoionic emission, field emission, photo electric emission. तो दो मार्क्स का क्वेश्चन आए, आपको इतना लिखना पड़ेगा। चलिए हमारी जो नेक्स्ट तीन थ्योरीज है, मतलब चैप्टर के अंदर अगर आप लोग देखोगे तो अभी आपको दिखेगा कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का पूरा एक्सपेरिमेंट है। उसके बाद आपको ऐसे ग्राफ वाली तीन थ्योरी दिखेगी, जिसमें सबसे पहली है effect of intensity on photo current, दूसरा है effect of potential on photo current, तीसरी इफेक्ट ऑफ इंटेंसिटी वाली उतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर फिर भी आप लोग मेरा वो ग्राफ वाला एक वीडियो देख लेना। ये चैनल पे एक ग्राफ वाला वीडियो रखा हुआ है, उसमें मैंने सारे ग्राफ अलग से भी समझा के रखे हैं। तीन में से ये दो थ्योरी इंपॉर्टेंट है, तो ये दो हम लोग अभी कर रहे हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे, अगर वो क्वेश्चन आया होगा तो वहां पे करेंगे, वरना इंटेंसिटी वाला क्वेश्चन थ्योरी वाइज उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, आपको ग्राफ समझना पड़ेगा, उसका जो कंसेप्ट है वो थोड़ा सा रिवाइज करके थोड़ा सा याद रख लेना, थ्योरी के लिए वो उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे हमारा जो है इफेक्ट ऑफ इंटेंसिटी, अब ये क्वेश्चन के अंदर ये डायग्राम नहीं है, पर मैं आपको ये पूरा इफेक्ट पहले समझा देता हूं, जिसको बोलते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ताकि आपके थोड़े से कंसेप्ट क्लियर हो जाए और आप लोग थ्योरी को अच्छे से, मतलब ये जो थ्योरी है वो आप अच्छे से समझ पाओ और इसके बाद वाली भी समझ पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे होता क्या है कि ग्लास ट्यूब के अंदर दो मेटल के प्लेट्स रखे होते हैं, एनोड एंड कैथोड। अच्छा, यहाँ पे होता क्या है कि एक छोटी सी खिड़की है, छोटी सी जगह है, यहां से हम लोग क्या करते हैं, ये मेटल प्लेट के ऊपर लाइट इंसिडेंट करेंगे। जैसे ही हम लोग लाइट इंसिडेंट करेंगे तो ये मेटल के प्लेट के ऊपर लाइट इंसिडेंट करने से अभी हमने पढ़ा फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन, यानी ये लाइट की एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स को मिलेगी तो ऐसे इलेक्ट्रॉन्स बाहर आ जाएंगे। इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे, बाहर आ जाएंगे। अच्छा, ये लाइट की एनर्जी का फॉर्मूला अभी आप लोग ऐसे सीधा याद रखना, एच एफ, यानी लाइट की कुछ फ्रीक्वेंसी होती है, उसके अकॉर्डिंग उसकी एनर्जी एच एफ के बराबर होती है। एच को बोलते हैं प्लैंक्स कांस्टेंट, एफ होती है लाइट की फ्रीक्वेंसी, अभी याद रखना, ठीक है। ये लाइट मेटल सरफेस पे गिरेगा, ये लाइट की अगर एनर्जी कितनी होनी चाहिए, हमने क्या बोला कि इलेक्ट्रॉन्स को एमिट होने के लिए कम से कम कितनी एनर्जी चाहिए, तो वर्क फंक्शन के बराबर, यानी मान लो कि इलेक्ट्रॉन को बाहर आने के लिए फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी चाहिए, तो ये लाइट के पास कम से कम कितनी होनी चाहिए, फाइव या फिर उससे ज्यादा। लाइट की एनर्जी कम होगी तो इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं आ पाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को एमिट होने के लिए कोई सर्टेन मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड होती है, जिसको बोलते हैं वर्क फंक्शन। ध्यान से समझना, अच्छे से मैं समझाऊंगा, पूरा कंसेप्ट क्लियर होगा, वरना रट्टा मारने जाओगे कोई मतलब नहीं है उसका, ठीक है। लाइट की कुछ सर्टेन एनर्जी होनी चाहिए, वर्क फंक्शन जितनी या उससे ज्यादा होगा चलेगा, कम नहीं होनी चाहिए। अगर उतनी एनर्जी है तो वो इलेक्ट्रॉन को एमिट कर पाएगा। कितने इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो डिपेंड करेगा कितनी लाइट इंसिडेंट कर रहे हो, ठीक है। अच्छा, ये लाइट के पास दो चीजें होती है, एक होती है इंटेंसिटी, एक होती है फ्रीक्वेंसी।
अच्छा, लाइट की इंटेंसिटी का मतलब होता है अमाउंट ऑफ लाइट, जिसको मैं सिंपली बोल सकता हूं ब्राइटनेस। यानी मैं बोल रहा हूं कि मेरे पास एक छोटी सी टॉर्च है, एक बड़ी सी टॉर्च है, मैं दोनों टॉर्च को चालू कर रहा हूं, कौन से लाइट, लाइट की इंटेंसिटी ज्यादा है, तो बड़े टॉर्च की लाइट की इंटेंसिटी ज्यादा है, यानी वो ज्यादा लाइट फेंक रहा है, ठीक है। दूसरा होता है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है ये फ्रीक्वेंसी डिपेंड करेगी एनर्जी, फ्रीक्वेंसी बदलने से यानी इंटेंसिटी बदलने से अमाउंट ऑफ लाइट बदलेगा, फ्रीक्वेंसी बदलने से उसकी एनर्जी बदलेगी। सिंपल है, लाइट की फ्रीक्वेंसी बदलो तो एनर्जी का फॉर्मूला एच एफ है, फ्रीक्वेंसी बदलेगी तो एनर्जी भी बदलेगी। अच्छा, अभी मैं सिंपल नेक्स्ट टाइम आपको पूछूं कि लाइट की इंटेंसिटी बदलने से क्या होगा, तो ज्यादा लाइट इंटेंसिटी बढ़ाने का मतलब ज्यादा लाइट गिराओ प्लेट के ऊपर, और ज्यादा फ्रीक्वेंसी वाली लाइट इंसिडेंट करने का मतलब है ज्यादा एनर्जी वाली लाइट इंसिडेंट करो, ठीक है। दूसरी बात, ये जो लाइट होती है, लाइट को बोलते हैं फोटॉन्स। लाइट के अंदर जो लाइट है उसको हम लोग पार्टिकल नेचर के फॉर्म में लेके उसको फोटॉन्स बोलते हैं। आपको याद रखना है कि एक फोटॉन एक ही इलेक्ट्रॉन को एमिट कर पाएगा, एक जो फोटॉन है वो एक ही इलेक्ट्रॉन को एमिट कर पाएगा। यानी मेटल का सरफेस है, अगर मैं उसके ऊपर एक फोटॉन गिराऊंगा तो वो एक ही इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल पाएगा। अगर मुझे दूसरे को बाहर निकालना है तो मुझे दूसरा फोटॉन गिराना पड़ेगा। अभी दूसरा फोटोन मतलब ज्यादा लाइट यानी ज्यादा इंटेंसिटी, तो मतलब ये हुआ कि अगर मैं ज्यादा इंटेंसिटी वाला लाइट गिराऊंगा, ज्यादा इंटेंसिटी का मतलब क्या है, ज्यादा अमाउंट ऑफ लाइट इंसिडेंट करूंगा तो वो ज्यादा इलेक्ट्रॉन को बाहर खींच के लाएगा, ज्यादा इलेक्ट्रॉन एस्केप कर पाएगा, क्योंकि जितना ज्यादा लाइट होगा उतने ज्यादा फोटॉन्स, और जितने ज्यादा फोटॉन्स उतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन। तो सिंपल लॉजिक ये है, अगर मेरी लाइट की कुछ सर्टेन एनर्जी है कि वो इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए सफिशिएंट है, अगर मैं ये लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाऊंगा मतलब ज्यादा लाइट इंसिडेंट करूंगा तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलेगी, और जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलेगी उतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन बाहर आएंगे। बस ये इलेक्ट्रॉन बाहर आके कहां चले जाएंगे, सामने वाली प्लेट पे चले जाएंगे, और सामने वाली प्लेट पे जाके वो ये सर्किट के अंदर फ्लो करके, एक्सटर्नल सर्किट से हमें कोई मतलब नहीं है, पूरा सर्किट कंप्लीट करके घूम, घूमते रहेंगे। मतलब मुझे क्या ज्यादा मिलेगा, करंट ज्यादा मिलेगा। देखो इंटेंसिटी और करंट का साइन आई है तो गलती मत करना। सिंपल, लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाओ तो क्या होगा, ज्यादा लाइट गिरेगा, ज्यादा लाइट गिरेगा तो क्या होगा, ज्यादा इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलेगी, ज्यादा इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलेगी तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन बाहर आएंगे, और जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन बाहर आएंगे उतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन सर्किट में फ्लो करते रहेंगे, तो करंट क्या होगा, ज्यादा मिलेगा। तो इफेक्ट ऑफ इंटेंसिटी मैं सीधा पूछूं कि इंटेंसिटी बढ़ाने से करंट क्या होता है। अच्छा, ये जो करंट फ्लो होता है उसको फोटो करंट बोलते हैं। सिंपल मैं आपको क्वेश्चन पूछूं, इंटेंसिटी बढ़ाने से करंट क्या होगा, तो ज्यादा करंट मिलेगा। सिंपल, करंट ज्यादा क्यों मिलेगा, क्योंकि इंटेंसिटी बढ़ाई, ज्यादा लाइट गिराया, ज्यादा लाइट गिराया तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिली, और ज्यादा इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिली तो करंट आपका बढ़ा। तो अब इसको लिखना कैसे है ये मैंने आपको प्रोसेस समझा दिया क्या होता है। अभी एग्जाम में थ्योरी क्या लिखनी है तो मैं यहाँ पे पॉइंट लिख देता हूं, फिर आपको मैं समझा देता हूं। चलिए, सिंपल इसकी थ्योरी है, जैसे मैंने आपको समझाया कि ज्यादा इंटेंसिटी वाला लाइट तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन बाहर आएंगे, ज्यादा इलेक्ट्रॉन बाहर आएंगे तो ज्यादा करंट मिलेगा, मतलब इंटेंसिटी बढ़ाने से करंट बढ़ेगा।
When a collector plate is, अच्छा कलेक्टर मैं बताना भूल गया, ये जो प्लेट जहां से इलेक्ट्रॉन एमिट होते हैं ना, इसको बोलते हैं एमीटर प्लेट, एमिट करने वाली प्लेट। और ये जो कलेक्ट कर रही है यानी जिसके ऊपर इलेक्ट्रॉन सामने पहुंच रहे हैं, इसको बोलते हैं कलेक्टर प्लेट। जनरली हम लोग एनोड कैथोड बोलते हैं, पर यहाँ पे बोलेंगे जिसमें से एमिट हो रहे हैं एमिटर, सामने जा रहे collector. When a collector plate is kept at positive potential with respect to emitter plate, the emitted electrons will be attracted towards it. यानी एक्सटर्नल सर्किट के अंदर क्या होता है कि यहाँ पर आप एमिटर लगाते हो, यहां से आप लोग क्या करते हो कि एक बैटरी लगाते हो, मतलब करंट को फ्लो चालू रखने के लिए, ठीक है, मतलब जो करंट इलेक्ट्रॉन सामने गए ना वो फ्लो करके आएंगे। तो इसको आपको क्या करना है, इनिशियली पॉजिटिव रखना है और इसको नेगेटिव रखना है। पॉजिटिव रखा है तो ये क्या करेगा, एमिट जो, जो इलेक्ट्रॉन एमिट हुए हैं उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। तो कलेक्टर प्लेट की पोटेंशियल को पॉजिटिव रखो with respect to emitter, the emitted electrons will be attracted towards it. Here frequency of light and potential of collector plate is kept, are kept constant and current is measured for different intensities. यानी मुझे इस इंटेंसिटी का इफेक्ट चेक करना है, तो मैं क्या करता हूं कि फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट कर देता हूं, इसका पोटेंशियल भी कांस्टेंट कर देता हूं, और अलग-अलग इंटेंसिटीज, अलग-अलग इंटेंसिटी मतलब लाइट को बढ़ा के कम करके, बढ़ा के कम करके, इंटेंसिटी ज्यादा कम करके कितना करंट फ्लो हो रहा है वो मैं चेक करना चाहता हूं, ठीक है। When intensity of light is increased, intensity of light is increased. Intensity increase होने का मतलब क्या है, अमाउंट ऑफ लाइट बढ़ाओ, ज्यादा लाइट गिराओ। The number of electrons emitted per second will also increase. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब आप लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाओ तो पर सेकंड कितने इलेक्ट्रॉन्स एमिट होंगे वो नंबर भी बढ़ेगा। Due to this photo current will increase, यानी अगर ज्यादा इलेक्ट्रॉन एमिट हो रहे तो सर्किट में करंट भी क्या होगा, बढ़ेगा। तो इससे हम लोग ये बता सकते हैं कि the photo current is in a circuit is directly proportional to the intensity of light. बहुत सिंपल है, इंटेंसिटी बढ़ाओ, पर सेकंड ज्यादा इलेक्ट्रॉन बाहर आएंगे तो सर्किट का करंट बढ़ेगा, मतलब इंटेंसिटी और करंट एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। पहला ग्राफ आया फोटो करंट अगेंस्ट इंटेंसिटी का स्ट्रेट लाइन, मतलब ये फोटो करंट जो है इंटेंसिटी के साथ इंक्रीज होता है। तो ये आपकी दो मार्क्स की थ्योरी आ गई। एग्जाम के अंदर आए तो आपको यहां से लिखना है, ये बस मैंने समझाया आपको कि क्या क्या हो रहा था। आप इतना लिखोगे चार पांच पॉइंट और ग्राफ लिखोगे तो आपको दो मार्क्स पूरे मिल जाएंगे। चलिए नेक्स्ट जो हमारी थ्योरी है, effect of potential on photo current. किसका पोटेंशियल, तो हमें थ्योरी पता है कि ये होती थी हमा-, हमारी एमिटर प्लेट और सामने होती थी हमारी कलेक्टर प्लेट। हम लोग क्या करें कि certain amount of light certain energy के साथ इंसिडेंट करें तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे बाहर आते थे। अब इसको ध्यान से समझना मैं क्या समझा रहा हूँ, पॉइंट्स मैंने लिख के रखे हैं पर इसका अंडरस्टैंड करना समझना इसको जरूरी है। लिखना तो आप अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, मतलब नहीं बदलना चाहिए, कंसेप्ट वही रहना चाहिए, ठीक है। मान लो कि यहाँ पे 500 इलेक्ट्रॉन बाहर आए। सबसे पहले हमें क्या करना है कि कलेक्टर प्लेट को पॉजिटिव पोटेंशियल पे रखना है, यानी ये कलेक्टर प्लेट को मैं पॉजिटिव पोटेंशियल पे रखता हूं, तो ये करेगा क्या कि ये नेगेटिव पे होगा तो अंदर एक फील्ड जनरेट होगा।
तो ये जो फ़ील्ड है वो क्या करेगा कि जो इलेक्ट्रॉन्स एमिट हुए हैं उन, उनको अपनी तरफ़ खींचेगा। पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन्स को, मतलब पॉजिटिव टर्मिनल इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ़ खींचेगा। जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन सामने पहुँचेंगे उतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन का सर्किट में फ्लो होगा, तो उतना ज़्यादा करंट मुझे मिलेगा, ठीक है। अभी यहाँ कहानी ये है कि जो इलेक्ट्रॉन्स बाहर आए हैं उन सबकी एनर्जी सेम नहीं है। मतलब समझ लो कि 500 इलेक्ट्रॉन बाहर आए, अभी 500 इलेक्ट्रॉन जो बाहर आए हैं सबकी एनर्जी अलग अलग है। इसका रीजन है कि जब बाहर निकल रहे होंगे इलेक्ट्रॉन, अभी आप बोलो कि सबको तो हमने सेम लाइट दिया था, सबको सेम एनर्जी मिली है, तो बाहर आके फिर सबके पास सेम होनी चाहिए, तो ऐसा नहीं है। जैसे मान लो कि इनका वर्क फंक्शन है फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट, मतलब सबको बाहर निकलने के लिए फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी चाहिए कम से कम। मैंने जो लाइट इंसिडेंट किया उसकी एनर्जी है ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन वोल्ट, मतलब जितनी चाहिए उससे ज्यादा है, तो वो इलेक्ट्रॉन को एमिट करेगा। अब आप बोलोगे कि आपने दिया ट्वेंटी, बाहर आने के लिए पाँच चाहिए था, तो बाहर आके सबके पास पंद्रह इलेक्ट्रॉन वोल्ट बचना चाहिए, पर ऐसा नहीं है, क्योंकि जब इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहे हो तो बाकी आयंस के साथ कोलाइड करने में कुछ ना कुछ एनर्जी उनकी वेस्ट हो जाती है, तो 500 इलेक्ट्रॉन की एनर्जी सेम नहीं है। अभी 500 इलेक्ट्रॉन में से समझ लो कि पहले 100 की सबसे ज्यादा है, फिर 100 की उससे कम, उससे कम, उससे कम, तो टोटल जो 500 इलेक्ट्रॉन है, समझ लो 100 इलेक्ट्रॉन ऐसे है जो सामने जीरो वोल्टेज लगाया, मैंने अभी तक कोई भी पॉजिटिव नहीं लगाया, फिर भी अपने आप सामने चले जा रहे हैं क्योंकि उनकी एनर्जी ज्यादा है। टोटल निकले 500, 100 अपने आप सामने जा रहे हैं। अभी मैं क्या कर रहा हूं कि इसका पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ाता जा रहा हूं। मैंने सामने क्या लगाया, अभी मैं इधर लिख देता हूं जीरो वोल्ट। अभी मैं क्या कर रहा हूं कि सामने बीस, दस, दस वोल्ट लगाया। सामने जैसे ही मैंने 10 वोल्ट लगाया, ये पॉजिटिव 500 में से कुछ इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, यानी 100 इलेक्ट्रॉन तो पहले खुद ही अपने आप ही सामने जा पा रहे थे, 10 वोल्ट लगाने से हुआ क्या कि अभी 200 इलेक्ट्रॉन सामने जा रहे, तो करंट बढ़ा। अच्छा, अभी मैंने इसको और पॉजिटिव बढ़ाया, इसको मैंने 30 वोल्ट लगा दिया, चलो 30 नहीं 20, 10 10 बढ़ाते, तो मुझे दिख रहा है कि 300 इलेक्ट्रॉन सामने जा रहे हैं, मतलब 500 के 500 एक साथ सामने नहीं जा रहे, सबकी एनर्जी अलग अलग है। ये समझ लो कि ये साइड मेरी कलेक्ट एमिटर प्लेट है, ये कलेक्टर प्लेट है, 500 में से 100 अपने आप सामने चले गए, बाकी के 400 को खींच के लाना पड़ेगा क्योंकि उनके पास इनफ एनर्जी नहीं है सामने पहुँचने के लिए। तो उसके लिए खींच के लाने का मतलब है ये फील्ड को मुझे बढ़ाना पड़ेगा। जैसे मैंने 10 वोल्ट लगाया 200 गए, इसको 20 वोल्ट किया तो फील्ड बढ़ेगा, ज्यादा प्लस लगाओ ज्यादा फील्ड जनरेट होगा, 300 गए। 30 वोल्ट किया 400 इलेक्ट्रॉन सामने जा रहे, 40 वोल्ट किया सारे इलेक्ट्रॉन सामने चले गए। यानी मतलब ये हुआ कि सबको खींच के लाने के लिए मुझे सामने 40 वोल्ट लगाना पड़ा। अभी अगर मैं 40 का 50 करूँगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि 40 वोल्ट पे ऑलरेडी सारे इलेक्ट्रॉन सामने जा चुके हैं।
60 वोल्ट लगाऊंगा तो भी 500 ही जाएंगे, 70 वोल्ट लगाऊंगा तो भी 500 ही जाएंगे। यानी होता क्या है कि एक पॉइंट तक आप इसका पॉजिटिव वोल्टेज बढ़ाते जाओ तो ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, यानी करंट बढ़ता रहेगा। पर एक पॉइंट ऐसा आएगा कि जब सारे इलेक्ट्रॉन सामने चले जाए तो करंट आपका मैक्सिमम बन गया, सारे इलेक्ट्रॉन चले गए। फिर अगर आप इसका पॉजिटिव बढ़ाते जाओ तो इलेक्ट्रॉन को सामने, मतलब को, कोई और इलेक्ट्रॉन बचा ही नहीं अभी सामने जाने को, 40 वोल्ट पे ही सारे चले गए तो 50 पे भी सारे ही जाएंगे, 60 पे भी सारे ही जाएंगे, 70 पे भी सारे ही जाएंगे। मतलब ये हुआ कि एक पॉइंट के बाद पॉजिटिव बढ़ाने से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि एक पॉइंट पे करंट मैक्सिमम बन गया क्योंकि सारे इलेक्ट्रॉन सामने जा रहे हैं। तो कहानी सिंपल है, इलेक्ट्रॉन 500 निकले, सब साथ में सामने नहीं जाएंगे, कुछ इलेक्ट्रॉन खुद ही सामने चले जाएंगे, ज्यादा एनर्जी है, बाकी सबकी एनर्जी उससे कम, उससे कम, उससे कम, सबकी एनर्जी अलग अलग है। जिनकी एनर्जी कम है उनको खींच के लाना पड़ेगा, तो ज्यादा फील्ड लगाने के लिए इसका प्लस बढ़ाना पड़ेगा। इसका मैं प्लस बढ़ाता जाऊंगा, ये ज्यादा फील्ड खींचेगा, ज्यादा फील्ड लगाएगा, सामने से इलेक्ट्रॉन को खींच के लाएगा। जितना मैं प्लस बढ़ाऊंगा उतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन को खींच के लाएगा। एक पॉइंट तक ऐसा होगा कि ज्यादा इलेक्ट्रॉन को खींचता जाएगा, करंट बढ़ता जाएगा। एक पॉइंट के बाद वो करंट बढ़ना बंद हो जाएगा क्योंकि सारे इलेक्ट्रॉन सामने चले गए। तो देखो ध्यान से, When collector plate is kept at positive potential, the emitted electrons will reach to reach the collector plate. इसको पॉजिटिव रखेंगे तो इलेक्ट्रॉन्स उसकी तरफ जाएंगे। When the positive potential is increased, the photo current will also increase. क्यों इंक्रीज होगा? क्योंकि पॉजिटिव बढ़ाने से ज्यादा इलेक्ट्रॉन सामने जाते हैं तो फोटो करंट भी बढ़ेगा। At a certain value of positive potential on a collector plate, all the emitted electrons will reach towards it and current becomes maximum. एक सर्टेन वैल्यू ऐसी आएगी पॉजिटिव पोटेंशियल की जिसपे सारे इलेक्ट्रॉन सामने चले गए, तो इसका मतलब करंट मैक्सिमम बन गया। Here current becomes maximum which is called saturation current. Saturation current का मतलब है जितने इलेक्ट्रॉन निकले थे अगर सारे सामने चले गए एक पोटेंशियल पॉजिटिव की वैल्यू के ऊपर, तो वहां करंट मैक्सिमम बना। Any further change in positive potential will not change a current. यानी अभी इसको और बढ़ाने से कोई फायदा होगा नहीं क्योंकि सारे चले ही गए थे, 50 पे भी 600 जाएंगे ऐसा नहीं है क्योंकि निकले ही 500 थे टोटल, तो वो 40 पे चले गए, 50 पे भी सारे जाएंगे, 60 पे भी सारे जाएंगे, मतलब एक वैल्यू तक ही वो करंट बढ़ेगा, उसके बाद नहीं बढ़ सकता। तो मतलब ये हुआ कि पॉजिटिव बढ़ाने से करंट बढ़ता है, एक पॉइंट तक बढ़ेगा, फिर क्या हो जाएगा, वो स्टॉप हो जाएगा। इसको बोलते हैं सैचुरेशन करंट। अभी दूसरा है उसका कलेक्टर प्लेट का नेगेटिव पोटेंशियल। मैं साइड में दूसरा केस है कलेक्टर प्लेट को आप नेगेटिव पोटेंशियल पे रखो। देखो मैं आराम से समझाता हूं, ध्यान से समझना। हमारी एमिटर प्लेट है, हमारी ये कलेक्टर प्लेट है। लाइट इंसिडेंट हुआ, मान लो कि 500 इलेक्ट्रॉन निकले, टोटल कितने निकले 500। अभी मैंने इसके ऊपर कुछ भी वोल्टेज नहीं लगाया। मैंने आपको बोला था कि जीरो वोल्ट पे भी कुछ इलेक्ट्रॉन्स ऐसे हैं जो अपने आप ही सामने जा रहे हैं। मान लो जीरो वोल्ट है, अभी कुछ भी नहीं लगाया एमिट, आ, कलेक्टर के ऊपर, फिर भी कुछ इलेक्ट्रॉन अपने आप ही सामने जा रहे हैं क्योंकि उनकी एनर्जी ज्यादा है। हमने बोला था ना उनको खींच के लाने की जरूरत नहीं है, वो खुद ही चले जाएंगे, ठीक है। तो मान लो यहाँ पे करंट मिल रहा है 10 एम्पियर, अभी मैंने बोला कि अगर मैं इसका पॉजिटिव बढ़ाता जाऊंगा तो 100 से बढ़ के 200 सामने जाएंगे, 300 जाएंगे, 400 जाएंगे, 500 जाएंगे, फिर सारे चले गए, तो उसको बोलते हैं मैक्सिमम करंट। जितना प्लस लगाओ उतने ज्यादा खींचेगा। पर अभी मैं इसका नेगेटिव लगाता हूं, मैंने लगाया माइनस दस, तो माइनस दस का मतलब होता है कि ये नेगेटिव पोटेंशियल इलेक्ट्रॉन को सामने आने से रोकेगा। पहले ही 100 जा रहे थे, अभी जैसे ही मैंने माइनस दस लगाया, अभी मैं देख रहा हूं कि मुझे 80 इलेक्ट्रॉन सामने जाते हुए नजर आ रहे हैं। तो 20 क्यों रुक गए? तो वो कौन से 20 रुक जाएंगे? तो 100 में से जो लास्ट 20 वाले होंगे, यानी जिनकी एनर्जी लास्ट सेक्शन में होगी, सबसे कम होगी, जो 20 इलेक्ट्रॉन की एनर्जी 100 में से कम होगी, वो नेगेटिव को क्रॉस करके सामने नहीं जा पाएंगे, करंट कम होगा। मैं इसको माइनस ट्वेंटी लगाता हूं तो मुझे दिख रहा है कि अभी 60 इलेक्ट्रॉन सामने जा रहे हैं, करंट कम हुआ। क्यों कम हो रहा है करंट? क्योंकि जैसे मैं नेगेटिव लगाता जा रहा हूं, ये क्या कर रहा है कि ये इलेक्ट्रॉन को रिपेल कर रहा है, इस तरफ फोर्स लगा रहा है, सामने आने से रोक रहा है। जितना ज्यादा नेगेटिव उतने इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगा, उतने कम इलेक्ट्रॉन सामने पहुंचेंगे। मान लो कि मैंने देखा कि माइनस पचास वोल्ट पे एक ही इलेक्ट्रॉन सामने जा पा रहा है, ये वैल्यू जस्ट एग्जाम्पल है, ठीक है। तो अभी होता क्या है कि जैसे जैसे मैं नेगेटिव बढ़ाता जाऊंगा, सामने पहुंचते हुए इलेक्ट्रॉन जो है, यानी जो इलेक्ट्रॉन सामने जा पा रहे हैं उनका नंबर कम होगा। उनके अंदर ऐसा होगा कि एक इलेक्ट्रॉन, 100 में से एक इलेक्ट्रॉन ऐसा होगा, इसके पास सबसे ज्यादा एनर्जी होगी। हमने बोला ना कि सबकी एनर्जी अलग अलग है, 100 में से एक इलेक्ट्रॉन की एनर्जी सबसे ज्यादा, यानी वो एक इलेक्ट्रॉन ऐसा है जो माइनस फिफ्टी को भी क्रॉस करके जा पा रहा है, माइनस फिफ्टी को भी क्रॉस कर, करके जा पा रहा है। पर जैसे ही मैंने देखा कि माइनस फिफ्टी वन लगाया, ये एक भी इलेक्ट्रॉन अभी सामने नहीं जा पा रहा, मतलब करंट स्टॉप हो गया। यानी ये माइनस फिफ्टी वन ऐसा वोल्टेज है जो ज्यादा, सबसे ज्यादा एनर्जी वाले इलेक्ट्रॉन को भी सामने आने से रोक रहा है, तो इसको मैं बोलूंगा स्टॉपिंग पोटेंशियल। बोलो कहानी समझ आई? पॉजिटिव बढ़ाने से क्या होता था? पॉजिटिव बढ़ाने से क्या होता था कि ज्यादा इलेक्ट्रॉन सामने जाते थे, एक पॉइंट के बाद सारे चले जाते थे, करंट मैक्सिमम। नेगेटिव बढ़ाने से क्या होता है, सामने वो इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगा तो कम से कम इलेक्ट्रॉन सामने जाएंगे, एक पॉइंट ऐसा आएगा कि जो आखिरी इलेक्ट्रॉन जा रहा था वो भी रुक जाएगा, तो ये पोटेंशियल को बोलेंगे स्टॉपिंग पोटेंशियल। बस इतनी सी कहानी। अभी और माइनस सिक्सटी सेवेंटी लगाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि सारे ऑलरेडी रुक चुके हैं। प्लस लगाने से वो ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचता था, माइनस लगाने से उनको रिपेल करेगा, यानी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कम होते जाएंगे। एक पॉइंट पे करंट जीरो होगा, वहां एक पॉइंट पे करंट मैक्सिमम होता था। तो देखो, when a collector plate is kept at a negative potential, it will repel the emitted electron. वो क्या करेगा? एमिटेड इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगा। Here when negative potential is increased, the number of electrons that reach the collector plate will decrease. Number of, uh, क्या बोला? नेगेटिव पोटेंशियल को इंक्रीज करो तो जो number of electron collector plate पे पहुंच रहे हैं वो डिक्रीज होंगे। At a certain value of negative potential of a collector plate, number of electrons can reach it. अच्छा क्या बोला? Uh, zero, no number of electron. Uh, at a certain value of negative potential of, on collector plate, zero electrons.
या फिर नो इलेक्ट्रॉन्स लिखा था ना, मैं नंबर कहां बोल रहा हूं, sorry, no electrons can reach it, यानी एक सर्टेन वैल्यू के ऊपर एक भी इलेक्ट्रॉन सामने नहीं जा पा रहा। Here current stops and this negative potential is called stopping potential. यानी एक सर्टेन नेगेटिव वैल्यू के ऊपर नो इलेक्ट्रॉन, जीरो इलेक्ट्रॉन सामने जा पाएंगे, करंट रुक जाएगा। ये पोटेंशियल जो करंट को रोकने वाला है, रोकने वाला पोटेंशियल है, उसको बोलेंगे stopping potential. At stopping potential even the electron with maximum kinetic energy can not reach. यानी जो सबसे आखिरी में बचा हुआ था ना, जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, मान लो सामने से तूफान आ रहा है, ये रिपल्सिव फोर्स एक तरीके का तूफान है, सौ पहलवान सामने जा रहे हैं, उसमें एक सबसे बड़ा है, छोटा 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 करके सबकी बॉडी अलग अलग है, ठीक है। जैसे ही सामने से रिपल्सिव फोर्स बढ़ेगा, रिपल्सिव फोर्स मतलब तूफान बढ़ रहा है, तो सौ में से मान लो कि बीस रुक गए, बीस क्रॉस करके नहीं जा पा रहे, तूफान और बढ़ा और बीस रुक गए, तूफान और बढ़ा और बीस रुक गए। एक लास्ट वाला पहलवान ऐसा होगा जिसको हमने बोला ना लास्ट, जिसके पास सबसे ज्यादा एनर्जी हो, वो ज्यादा से ज्यादा तूफान को भी क्या कर पा रहा है, माइनस पचास को भी क्रॉस करके सामने जा पा रहा है। पर जैसे ही वो माइनस पचास का माइनस फिफ्टी वन हुआ तो वो लास्ट वाला भी रुक गया। यानी जो आखिरी में बचा था उसको भी रोकने वाला जो पोटेंशियल है उसको बोलेंगे स्टॉपिंग पोटेंशियल। समझ आई कहानी? तो इसको बोलेंगे कि सबसे लास्ट वाला, यानी अभी जो उसकी काइनेटिक एनर्जी होगी के मैक्स, वो किसके बराबर होगी, ई वी जीरो के बराबर। मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी का formula K max is equal to E V zero. अच्छा, इसका ग्राफ क्या है तो मैं आपको ग्राफ समझा देता हूं। अच्छा, मैं क्या करता हूं, इसको थोड़ा सा यहां से हटा देता हूं। ग्राफ देखो थ्योरी का ही पार्ट है, ग्राफ थ्योरी का ही पार्ट है, तो मैं ग्राफ को यहां पे ड्रॉ कर लेता हूं, देखना ध्यान से। यहां पे आपका करंट है, फोटो करंट जिसको बोलते हैं, और यहां पे आपका potential, potential on collector plate या फिर ऑफ कलेक्टर प्लेट। देखो इस तरफ आपका जीरो, इधर आपका पॉजिटिव पोटेंशियल होगा, इधर नेगेटिव। हमने बोला, बोला कि जीरो वोल्टेज पे भी कुछ इलेक्ट्रॉन सामने जा रहे थे, यानी जीरो वोल्टेज पे भी कुछ करंट मिलेगा, ठीक है। जैसे जैसे मैं पॉजिटिव पोटेंशियल लगाता जाऊंगा, सामने पॉजिटिव लगाता जाऊंगा, ज्यादा इलेक्ट्रॉन सामने पहुंचेंगे तो करंट बढ़ता जाएगा, एक पॉइंट तक बढ़ेगा फिर वो रुक जाएगा। मतलब ये जो मेरा करंट बना ये मैक्सिमम है, ये कितना है, मैक्सिमम, ठीक है। अच्छा, अभी अगर मैं नेगेटिव बढ़ाता जाऊंगा तो करंट धीरे धीरे कम होता जाएगा, धीरे धीरे करंट कम होगा, एक पॉइंट तक के बाद क्या हो जाएगा वो जीरो, ये होगा स्टॉपिंग पोटेंशियल। सिंपल है, मतलब वोल्ट पॉजिटिव पोटेंशियल बढ़ाओ तो करंट बढ़ेगा, एक पॉइंट के बाद कांस्टेंट हो जाएगा। नेगेटिव में पोटेंशियल बढ़ाओ तो करंट कम होता जाएगा, एक पॉइंट के बाद जीरो हो जाएगा। अच्छा, यही एक्सपेरिमेंट मैं तीन अलग-अलग इंटेंसिटीज से करता हूं। मैंने आपको समझाया था इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है कि इसके ऊपर अगर मैं ज्यादा लाइट गिराऊंगा तो ज्यादा लाइट गिराने से क्या होगा कि ज्यादा इलेक्ट्रॉन बाहर आएंगे, तो मैक्सिमम करंट बढ़ेगा, पर स्टॉपिंग पोटेंशियल उतना ही रहेगा क्योंकि लाइट की एनर्जी अभी सेम ही है। लाइट की अगर फ्रीक्वेंसी सेम है, फ्रीक्वेंसी सेम है और इंटेंसिटी अलग-अलग है, इंटेंसिटी अलग-अलग है, तो करंट बढ़ेगा, स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहेगा, क्योंकि फ्रीक्वेंसी सेम है तो इलेक्ट्रॉन को सेम एनर्जी मिलेगी, तो रोकने के लिए भी सामने सेम पोटेंशियल लगाना पड़ेगा। यानी अभी मैं अगर ग्राफ ड्रॉ करूं दूसरी को इंटेंसिटी के लिए तो ग्राफ मेरा ऐसे मिलेगा, और तीसरी इंटेंसिटी के लिए मेरा ग्राफ ऐसे मिलेगा। I one, I two, I three, यहाँ इंटेंसिटी सबसे ज्यादा थ्री है, फिर उससे ज्यादा टू, उससे कम टू और उससे कम वन। सबका स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम है क्योंकि फ्रीक्वेंसी सेम है, फ्रीक्वेंसी सेम है तो सबका स्टॉपिंग पोटेंशियल यानी रोकने के लिए जो पोटेंशियल लगाना पड़ रहा है सेम लगाना पड़ रहा है। बाकी इंटेंसिटी अलग अलग है तो जिसकी इंटेंसिटी ज्यादा उसमें करंट क्या मिलेगा, सबसे ज्यादा मिलेगा। तो ये ग्राफ आपको थ्योरी के अंदर ही ड्रॉ करना है। एग्जाम के अंदर अगर मान लो क्वेश्चन आता है, मान लो तीन चार तीन मार्क्स में कुछ भी आता है तो आपको इतना लिखना पड़ेगा, नेगेटिव पॉजिटिव पे रखो कलेक्टर को, कलेक्टर को नेगेटिव पे रखो और उसका अलग अलग इंटेंसिटीज का ग्राफ। अच्छा, इसका एक दूसरा भी ग्राफ, मतलब ये थ्योरी में नहीं, नेक्स्ट थ्योरी का ग्राफ है, आप मेरा वो ग्राफ वाला वीडियो देख लेना तो आपका वो ग्राफ क्लियर हो जाएगा। थ्योरी वाइज ये इंपॉर्टेंट है तो मैंने आपको करा दिया। आज की हमारी नेक्स्ट थ्योरी है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फोटोन। ये इस बार के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वैसे भी ये पूरा क्रैश कोर्स हमारा इंपॉर्टेंट थ्योरी के बारे में ही है, पर कुछ क्वेश्चन जैसे मैंने आपको पहले भी बोला था कि अगर मैं बताऊं मोस्ट इंपॉर्टेंट है तो उसको सबसे पहले मतलब बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, ठीक है। चलो, फोटोन का मतलब हमने समझा है कि लाइट जो होता है वो एक पार्टिकल की फॉर्म में हम लोग मानते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के अंदर, जिसको फोटोन बोला जाता है। तो पहला पॉइंट है during the interaction of radiation यानी light with matter, radiation behaves like a particle called photon. यानी लाइट जब ट्रैवल कर रहा है तो वो पार्टिकल मतलब वो वेव नेचर है उसका, जब ट्रैवल कर रहा है तो वो वेव फॉर्म में है ऐसे, पर जब वो मेटल सरफेस से इंटरेक्ट करेगा यानी उससे टकराएगा तो एक तरीके के पार्टिकल की तरह बिहेव करने लगेगा, जिसको बोलते हैं photon. Energy of each photon is H F and momentum is H F upon C. हर एक फोटोन की एनर्जी एच एफ होती है और उसका momentum H F upon C होता है। दूसरा पॉइंट, अच्छा, in a vacuum speed of photon is equal to c, speed of light, क्योंकि फोटोन एक तरीके का लाइट है। For a wavelength lambda energy of each photon will be H C upon lambda. देखो हम लोग एच एफ लिखते हैं ना, तो एच एफ का दूसरा फॉर्म क्या होता है, एच सी अपॉन लैम्डा, क्योंकि एफ इज इक्वल टू क्या होता है, सी अपॉन लैम्डा। तो एफ की जगह सी अपॉन लैम्डा लिखो, H C upon lambda, which is independent of intensity. देखो मैंने बताया ना कि लाइट की जो वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी होती है, यानी हमने बोला था कि जो फ्रीक्वेंसी होती है वो डिसाइड करेगी कि उसकी एनर्जी क्या है। इंटेंसिटी बढ़ाने से एनर्जी नहीं बदलती। यानी मान लो कि मेरे पास एक टॉर्च है, उसमें सर्टेन फ्रीक्वेंसी का लाइट है, तो उसकी एनर्जी एच एफ हो गई। अभी मैं ऐसे चार टॉर्च एक साथ अरेंज करके ऐसे लाइट गिराऊं तो एनर्जी अभी सेम ही रहेगी, हर एक फोटोन की एनर्जी सेम रहेगी, पर क्या बदलेगा, ज्यादा लाइट होगा, मतलब इंटेंसिटी बदलेगी। इंटेंसिटी बदलने से एनर्जी नहीं बदलती, इंटेंसिटी बदलने से बस अमाउंट ऑफ लाइट बदलता है, ब्राइटनेस बदलती है, हमने बोला, ठीक है।
Photons are electrically neutral, ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है, photons are electrically neutral MCQ के अंदर, can not be deflected by electric और मैग्नेटिक फील्ड। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में फोर्स लगता है ना, हमने पढ़ा था Q E Q V cross B, तो वो किसके ऊपर लगेगा? ऐसे ही पार्टिकल पे लगेगा जिनका कोई चार्ज हो। फोटोन इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है तो उनके ऊपर कोई भी इलेक्ट्रो, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर या फिर मैग्नेटिक फील्ड के अंदर फोर्स नहीं लगेगा। और लास्ट पॉइंट है, during photon particle collision total energy and total momentum are conserved. Conserve मतलब जितनी इनिशियल वैल्यूज थी इन क्वांटिटी की, मतलब एनर्जी और मोमेंटम की, वो उतनी रहेगी, पर total number of photons are not conserved. ऐसा हो सकता है कि कोलिजन के ड्यूरिंग ज्यादा फोटॉन्स एमिट हो गए, मतलब जनरेट हो गए, या फिर कुछ फोटॉन्स एब्जॉर्ब हो गए, तो नंबर ऑफ फोटॉन्स आपके कंजर्व्ड नहीं रहेंगे, एनर्जी और मोमेंटम कंजर्व रहेगा। तो ये छह पॉइंट आपको लिखने हैं, दो मार्क्स में या तीन मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से प्रिपेयर करना, बहुत सिंपल है, पढ़ के भी आपको समझ में आ जाएगा। जैसे मैंने बोला था मॉडर्न फिजिक्स के कुछ थ्योरीज ऐसी है जिसमें कोई डेरिवेशन नहीं है, थोड़ा बहुत आपको कंसेप्ट याद रखना है, अपनी लैंग्वेज में भी आप इसको ऊपर नीचे करके भी लिख सकते हो, तो इतना लिखोगे तो पूरे मार्क्स मिलेंगे। चलिए हमारी ये चैप्टर की लास्ट थ्योरी है, write de Broglie hypothesis and equation of de Broglie wavelength. देखो हाइपोथेसिस का मतलब ये होता है कि ऐसी कोई बात जो प्रूव्ड नहीं है पर जिसको सही मान लेना होता है। मतलब मैंने आपको कुछ बताया, मेरे पास इसका कोई प्रूफ नहीं है, पर आप बोलोगे कि चलो आपने बोला है तो मैं मान लेता हूं सही होगा, इसको बोलते हैं हाइपोथेसिस। डी ब्रोगली एक फेमस साइंटिस्ट था, उसने कुछ चीज ऐसी बताई थी कि जो सबने मान ली कि इसने बोला है सही होगा, इसका कोई एक्सपेरिमेंटल प्रूफ नहीं आया, जब इसने बोला तब नहीं आया था, शायद बाद में आया होगा। डेविसन जर्मर करके एक एक्सपेरिमेंट हुआ था जो इस बार के सिलेबस में नहीं है, पर इसने जब बोला था तो उसका कोई एक्सपेरिमेंटल प्रूफ नहीं था, तो इसको बोला हाइपोथेसिस। ठीक है, de Broglie propose, uh, the hypothesis that like radiation matter should also have dual nature. देखो चैप्टर का नाम ही है dual nature of radiation and matter. Radiation का मतलब होता है लाइट। हमने बोला कि रेडिएशन जब मोशन करेगा तो वो वेव होता है, पर जब वो इंटरेक्शन करेगा मेटल के साथ तो क्या बन जाता है? पार्टिकल बन जाता है। अभी बोला ना फोटोन के अंदर, during the interaction it behaves like a particle called photon. तो इसका ड्यूअल नेचर है, मोशन के ड्यूरिंग वेव है, इंटरेक्शन के ड्यूरिंग पार्टिकल है। तो उसी तरीके से मैटर, मैटर का जो नॉर्मल, यानी कोई भी चीज होती है ये मैटर है, मैटर का मतलब पार्टिकल से बनी हुई चीज, इसका एक्चुअल नेचर है पार्टिकल। एक्चुअल नेचर क्या है? पार्टिकल। पर डी ब्रोगली ने ये बोला कि according to de Broglie during the motion of a matter it should behave, it should have a wave nature. मतलब एक्चुअल में ये पार्टिकल है, पर जब मैं इसको फेंकता हूं तो ये मोशन के ड्यूरिंग किसकी तरह बिहेव करना चाहिए? वेव की तरह।
सिंपल है, लाइट का एक्चुअल नेचर वेव है, इंटरेक्शन के ड्यूरिंग पार्टिकल, मतलब इसका ड्यूअल नेचर हो गया। तो मैटर का एक्चुअल नेचर पार्टिकल है, पर अकॉर्डिंग टू डी ब्रोगली जब वो मोशन करने लगेगा तो वो वेव की तरह बिहेव करना चाहिए। तो उसने रीजन दिया, देखो बीच वाला पॉइंट मैंने स्किप किया क्यों, de Broglie gave a hypothesis on the basis of symmetry of nature. Symmetry का मतलब होता है कि शायद आपने सुना होगा कि अगर ये चीज ऐसी है तो उसके सामने ये चीज ऐसी होनी चाहिए। इसको शायद आपने केमिस्ट्री में आप शायद एंट्रोपी जैसा कुछ पढ़ते हो ना कि बैलेंस, सारी चीजें बैलेंस में होनी चाहिए, कि अगर इसका ड्यूअल नेचर है तो इसका भी ड्यूअल नेचर होना चाहिए। तो इसने बस इसके बेसिस पे हाइपोथेसिस दिया कि अगर पार्टी रेडिएशन का ड्यूअल नेचर है तो मैटर का भी क्या होना चाहिए, ड्यूअल नेचर। इसके पास इसका कोई एक्सपेरिमेंटल प्रूफ नहीं था, यानी कोई भी पार्टिकल अगर एम मास का है, अगर वो मोशन करने लगेगा तो वो वेव बन, बन जाना चाहिए, यानी उसकी कुछ वेवलेंथ होनी चाहिए, ठीक है। तो अभी बोला कि for a particle having mass m having velocity v, de Broglie wavelength का फॉर्मूला है lambda is equal to h upon p, h upon m v. मतलब ये हुआ कि जिसका मास ज्यादा होगा उसकी वेवलेंथ कम होगी। मतलब ये मार्कर अगर मैं फेंक रहा हूं तो मास ज्यादा है तो वेवलेंथ बहुत कम दिखेगी, पर अगर उसकी जगह की इलेक्ट्रॉन मोशन कर रहा है तो इलेक्ट्रॉन का मास कम है तो उसकी वेवलेंथ विजिबली हम लोग फील कर पाएंगे कि उसका ड्यूअल नेचर है। पर ये चीज इसने प्रूव नहीं करी थी, इसने तो बस हाइपोथेसिस दिया था, मतलब बताया था कि ऐसा होना चाहिए। रीजन क्या दिया, सिमेट्री ऑफ नेचर। तो लास्ट पॉइंट होगा lambda is called de Broglie wavelength, this equation is called de Broglie equation. ये डी ब्रोगली वेवलेंथ है, ये इक्वेशन को बोलेंगे डी ब्रोगली इक्वेशन। दो मार्क्स का क्वेश्चन है, यहाँ तक आपको लिखना पड़ेगा। देखो मॉडर्न फिजिक्स एक ऐसा सेक्शन है जिसके अंदर आप लोग चैप्टर को अगर सीक्वेंस में पढ़ोगे तो ही समझ में आएगा। जैसे अभी ये चैप्टर है ना, इसमें अगर आप लोग इलेक्ट्रॉन एमिशन ही नहीं समझोगे तो आपको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट समझ में नहीं आएगा। तो सीक्वेंस में पढ़ना, हाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने दिए, प्रिपेयर हो सके तो इतने ही करना, अगर मतलब टाइम नहीं है तो इतने तो कर ही लेना, पर अगर आपके पास टाइम है तो कुछ एक्स्ट्रा चीजें आप लोग प्रिपेयर करोगे तो थोड़ा अच्छा रहेगा, क्योंकि मॉडर्न फिजिक्स के अंदर थ्योरी ज्यादा है, थ्योरी कहीं से भी पूछ सकते हैं। 11, 12, 13, 14, 11, 12, 13 चैप्टर के अंदर हमने थ्योरी निकाली है, तो इसका मतलब ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भी अगर आपके पास टाइम हो तो थ्योरी पढ़ लेना, क्योंकि इसको याद रखना आसान है। समझ आ रहा है? मतलब मैं ये नहीं बोल रहा कि सब कुछ ही करना पड़ेगा, टाइम कम है तो भी करना पड़ेगा, पहले ये तो कर ही लेना, पर इसके बीच में जो भी थ्योरी आती है वो थोड़ी बहुत आप पढ़ लेना, ताकि आपको थोड़ा कंसेप्ट बिल्डअप हो, क्योंकि इसको लिखना आसान है। कहने का मतलब है कि अगर मान लो कोई बाहर की थ्योरी आ गई तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमें नहीं आती, इसको लिखना आसान है, तो आप लोग इसको थोड़ा बहुत भी पढ़ के गए होंगे, इसके अलावा जो थ्योरी है तो आप लोग उसको इजीली लिख पाओगे। तो मैं ये आज चाह रहा था कि 10 थ्योरी कराऊं, पर अभी चैप्टर खत्म हो रहा है तो हम लोग आज का वीडियो यहाँ पे खत्म कर रहे हैं। मैं थोड़ा साइड में हट जाऊँ ताकि हम लोग लास्ट में स्क्रीनशॉट ले लें। और नेक्स्ट जो चैप्टर 12 है, मैं अभी कोशिश करूंगा कि नेक्स्ट थ्योरी नेक्स्ट क्लास में देखते हैं अभी कितनी थ्योरी होती है। नेक्स्ट क्लास में मैं देखता हूँ दो चैप्टर इंक्लूड कर लूंगा, 12 और 13। तो आज का हमारा लेक्चर यहाँ पे खत्म होता है। अच्छे से पढ़ाई करिए, कोई भी डाउट आप लोग मुझे पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.